Daman मात्र 9.5 लाख में बनी फिल्म जो कांतारा के बाद लोगों के बीच हद से ज़्यादा चर्चा का विषय बनी हुई है। आखिर इस फिल्म में ऐसा क्या है जिसे देखने के लिए लोग पागल हुए जा रहे हैं? इसका क्रेज इतना ज़्यादा है कि हिंदी ऑडियंस भी इसे ओरिजिनल लैंग्वेज ओडिया भाषा में देख रही है और इसी को देखते हुए मेकर्स अब इस फिल्म को हिंदी में डब कर पूरे भारत में रिलीज करने की तैयारियां जोर शोर से कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे इस फिल्म का डिटेल रिव्यू और जानेंगे इस फिल्म की असल कहानी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी से एक प्रश्न पूछना चाहेंगे। अगर आपको एक ऐसी सरकारी जॉब मिले जिसमें आपको अपने घर से दूर कहीं किसी दूर दराज के गांव में पोस्टिंग मिले, तो क्या आप ऐसी सरकारी नौकरी करेंगे? कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और ये बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि नए आने वाले वीडियोस मिले आपको सबसे पहले। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस फिल्म के बारे में। फिल्म का नाम है daman, जिसका वैसे तो मतलब होता है सप्रेशन या फिर बलपूर्वक दबा देना, लेकिन फिल्म के टाइटल का मतलब है दुर्गमा अंचलारे मलेरिया निराकरण, जो कि ओडिशा स्टेट द्वारा मलेरिया को खत्म करने के लिए चलाया गया एक सरकारी प्रोग्राम है। अब इससे आपको समझ आ ही गया होगा कि फिल्म की कहानी मलेरिया के इर्द गिर्द घूमने वाली है। पर daman में मलेरिया के अलावा भी कुछ ऐसा है जो आपको इस फिल्म से इमोशनली कनेक्ट कर देगा। Dr. Omkar Hota की लाइफ पर बेस्ड इस फिल्म में नक्सलियों से डॉक्टर की भिड़ंत, अंधविश्वास से अंधे हो चुके लोग, मलेरिया जैसी बीमारी से 151 गांवों को ठीक करना और 100 से भी ज़्यादा लोगों की जान अकेले बचाने की कहानी देखने को मिलने वाली है। इस फिल्म की कहानी के बारे में बात करें तो ये फिल्म 2015 में सेट है। फिल्म की कहानी का मेन कैरेक्टर है Siddharth, inspired from doctor Hota, जिसने भुवनेश्वर से MBBS complete कर लिया है, जिसे पोस्टिंग मिली है जनबई PHC में, जो कि उड़ीसा के मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट का एरिया है, एक कट ऑफ ट्राइबल एरिया जिसके अंडर 151 गांव आते हैं। अब कट ऑफ रीजन होने की वजह से यहाँ के गरीब लोगों का इलाज भी नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से वहाँ का डेथ रेट बेहद ही हाई है और लोगों की बीमारियों का कोई इलाज भी नहीं है। एक बेहद इंटरेस्टिंग बात यह है कि डॉक्टर सिद्धार्थ भी यहाँ पर लोगों के समाज कल्याण के लिए नहीं आते। दरअसल सिद्धार्थ की एक मजबूरी है जिसकी वजह से उन्हें यहाँ आना पड़ रहा है। दरअसल गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा के अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स को 5 साल के लिए ट्राइबल्स या फिर रूरल एरियाज में पोस्टिंग मिलती है, उन सभी स्टूडेंट्स को जिन्होंने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से स्टडीज की है। अदरवाइज उन्हें 5 करोड़ रुपए का बॉन्ड पे करना पड़ता है। एक चीज है जो इस फिल्म को काफी ज्यादा रिलेटेबल बनाती है। बाकी MBBS students और वहाँ के डॉक्टर्स की तरह ही अपना पर्सनल प्राइवेट क्लिनिक बनाना या फिर हॉस्पिटल एस्टेब्लिश करना उसका मेन गोल है। सिद्धार्थ वहां पहुंचते हैं तो जितना उन्होंने सुना होता है सिचुएशन उससे भी वर्स्ट निकलती है। पूरा का पूरा हॉस्पिटल एक कमरे का है जिसमें बेसिक टॉयलेट फैसिलिटीज और साफ पानी की व्यवस्था तक नहीं है। इवन उस एरिया में चारों तरफ अंधविश्वास फैला हुआ है। वहाँ के लोगों को इतना भी नहीं मालूम कि बीमारी का इलाज डॉक्टर के पास करवाना चाहिए और अगर कोई करवाना भी चाहे तो कैसे करवाएं, वहाँ की हालत जो इतनी अच्छी है।
वहाँ फैले मलेरिया को लोग तांत्रिक और ढोंगी बाबाओं के पास झाड़ फूंक के जरिए ठीक कराने जा रहे हैं। ये तांत्रिक गांव के भोले भाले लोगों का फायदा उठाकर उनमें अंधविश्वास का बीज बो रहे हैं, साथ ही उन्हें पागल भी बना रहे हैं। पूजा पाठ कराकर लोगों से अंधा पैसा कमा रहे हैं और यही उनका धंधा बन चुका है। और इससे भी बड़ी प्रॉब्लम सिद्धार्थ के सामने आती है, वो है इस एरिया में रहने वाले नक्सल्स। इन्होंने इतनी गुंडागर्दी कर रखी है कि वहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट ऑफिस जो वहाँ पर कंस्ट्रक्शन करे, रोड बनाए, डेवलपमेंट करे या फिर इलाज के लिए डॉक्टर्स आए, उनको वहाँ टिकने ही नहीं देते। और वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि इस एरिया में कंस्ट्रक्शन या फिर डेवलपमेंट हो गया तो उनकी छिपने की लोकेशन पुलिस तक आसानी से पहुंच सकती है। डॉक्टर सिद्धार्थ पहुंचते हैं तो वहां पर उनका रहना बेहद ही मुश्किल हो जाता है। हर दिन उन्हें ढेर सारे थॉट्स आते हैं जो उन्हें गिव अप करने, सब कुछ छोड़ देने के फैसले तक ले जाते हैं। वो सोचते हैं कि यहाँ से निकलते हैं, अब या तो वो गवर्नमेंट पोस्टिंग छोड़े या फिर किसी से बात करके अपना ट्रांसफर करवा ले। इसी जद्दोजहद में धीरे धीरे वो आसपास के पेशेंट्स की प्रॉब्लम को देखकर और उनके अंधविश्वास को देखकर सिद्धार्थ का दिल उन लोगों के लिए सोचने पर मजबूर हो जाता है। सिद्धार्थ धीरे धीरे इन लोगों की हेल्प करना शुरू कर देते हैं, स्पेशली मलेरिया और उससे जुड़े अंधविश्वास को लेकर। मलेरिया को यहाँ लोग श्राप मानकर तांत्रिकों के चक्कर में फंसे हुए हैं। इन सभी चीज़ों से परेशान होकर सिद्धार्थ लोगों को अवेयर करना शुरू कर देते हैं। वो डॉक्टर हैं और पढ़े लिखे इंसान होने के बावजूद लोगों को तांत्रिकों के चक्कर में फंसकर अपनी जान देता वो देख नहीं सकते थे। सिद्धार्थ लोगों को सही मेडिकेशन प्रोवाइड करवाते हैं, इंजेक्शन देते हैं और लोग धीरे धीरे ठीक होने लगते हैं। अब तो लोग डॉक्टर को भगवान या भगवान का दूत मानने लगते हैं। पूरे गांव में लोग उनकी इज्जत करने लगते हैं। जैसे जैसे लोगों का विश्वास डॉक्टर में बढ़ता जाता है, पेशेंट भी अंधविश्वास छोड़कर कोई भी प्रॉब्लम होने पर डॉक्टर सिद्धार्थ के पास पहुंचने लगते हैं। ये रिजल्ट देखकर डॉक्टर सिद्धार्थ के मन में भी मोटिवेशन आने लगता है। एक डॉक्टर होने की सही पहचान उन्हें समझ आने लगती है, क्योंकि उन्हें समझ आ रहा है कि उनमें एक ऐसी पावर है जिससे लोगों की जान बचाई जा सकती है। लेकिन दिल के एक कोने में अभी भी वो दिन गिन रहे होते हैं कि यहाँ पर जितना जल्दी टाइम कंप्लीट हो उतना जल्दी यहाँ से निकल ले। ये कुछ ऐसा ही सीन है जब हम कुछ कर रहे होते हैं तो सेल्फ डाउट में घिरे रहते हैं कि क्या हम सच में कामयाब होंगे या नहीं। और वो समय भी आता है जब वो अपनी पॉपुलैरिटी की वजह से नक्सल्स की नज़रों में आने लगते हैं, क्योंकि नक्सल्स को डर होता है कि कहीं डॉक्टर की वजह से गवर्नमेंट और पुलिस को उनकी लोकेशंस का पता ना चल जाए। ऐसे में एक दिन डॉक्टर सिद्धार्थ लोगों की मेडिकल सिचुएशन देखने, उनका चेकअप करने और दवाएं देने पहुंचते हैं। वहां पर नक्सल आ जाते हैं और डॉक्टर सिद्धार्थ को डराने और धमकाने लगते हैं। साथ ही वहां के लोगों को वार्निंग भी देते हैं कि कोई भी अपने घर से नहीं निकलना, चाहे फिर वो कोई बीमार ही क्यों ना हो। गांव के भोले भाले लोग डर जाते हैं और ऐसी सिचुएशन में एक लेडी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस के साथ प्रेग्नेंट होती है और उस लेडी को हेवी ब्लीडिंग भी हो रही होती है, लेकिन नक्सलियों के डर से उनकी हेल्प करने के लिए कोई आगे नहीं आता। धमकी की वजह से डॉक्टर सिद्धार्थ भी गांव छोड़कर जा रहे होते हैं। तभी उनका कंपाउंडर बोलता है कि हमें गांव वालों की मदद करनी चाहिए। तो ऐसे में डॉक्टर बोलते हैं कि हम कर भी क्या सकते हैं। कंपाउंडर उन्हें समझाता है कि वो तो बेचारे गांव वाले हैं, उन्हें डराया जा रहा है, तो डर गए, लेकिन हम उनके लिए कुछ कर नहीं सकते क्या? और इसी वजह से डॉक्टर उस प्रेग्नेंट लेडी के पास पहुंचते हैं और इसकी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब होती है कि विदाउट प्रॉपर मेडिकल फैसिलिटीज़ उसका और उसके बच्चे का बचना नामुमकिन होता है। अभी भी नक्सलियों से डरे हुए गांव वाले उनकी हेल्प करने नहीं आते। हॉस्पिटल भी वहां से करीब 10 किलोमीटर दूर होता है। उनके पास ना कोई गाड़ी होती है और गांव के कुछ घोड़ों को नक्सली पहले ही ले जा चुके हैं। सिद्धार्थ यहाँ पर अपना दिमाग लगाते हैं और जुगाड़ से एक बल्ली पर कपड़ा बांधकर उस प्रेग्नेंट लेडी को कंपाउंडर की मदद से कंधे पर टांग कर पैदल ही चल देते हैं। ना कोई रोड, लेडी का भारी वजन और जंगल झाड़ियों को पार करना आसान नहीं होता। ऊपर से पहाड़ों की ऊंचाई और गहराई नेक्स्ट टू the impossible वाला काम लगता है। बारिश का भी सामना करना पड़ता है। दोस्तों आपको बता दें कि ये सीन सच्ची घटना से इंस्पायर्ड है, जिसकी वजह से Dr. Omkar Hota news bulletin में काफ़ी दिनों तक छाए हुए थे। आपको बता दें Dr. Omkar Hota ने 2015 से 2018 तक ओडिशा के मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में 100 से भी अधिक लोगों की जान बचाई थी और एक प्रेग्नेंट लेडी को 10 किलोमीटर दूर कुछ इसी तरह कंधों पर उठाकर हॉस्पिटल पहुंचाया था। उसके बाद डॉक्टर होता के गाइडेंस में गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज की मदद से 151 गांवों के कट ऑफ एरिया के लोगों को एजुकेशन और ट्रीटमेंट दिया गया था। उनके इस जबरदस्त काम को देखकर daman फिल्म के मेकर्स काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुए और उनकी मेडिकल जर्नी पर एक फिल्म बना डाली। दोस्तों ये तो रही फिल्म की कहानी, लेकिन ये भारत है जहाँ कहीं बिना कट या रिश्वत के किसी भी सरकारी ऑफिस में काम नहीं होता। अधिकतर सरकारी कर्मचारी अपने काम से पल्ला झाड़ लेते हैं। सरकारी बैंक में चले जाओ तो बोला जाता है कि लंच के बाद आना, सरकारी ऑफिस में चले जाओ तो कहा जाता है आज ऑफिस की छुट्टी है, 12 बजे से पहले आना, या फिर साहब नहीं आए मंडे को आना। यहाँ पुलिस वाले अपनी ड्यूटी कर लेते हैं तो खबर बन जाती है और डॉक्टर या अफसर अपना काम ठीक से कर लेते हैं तो फिल्म बन जाती है। ये बातें कुछ कड़वी हो सकती है, लेकिन दोस्तों यही सच्चाई है। धन्य हो भारत का सिस्टम और धन्य हो ये भारत माई के लाल जो कड़ी मेहनत करके सरकारी नौकरी लगते हैं और कुछ दिन, हफ्तों, महीनों या फिर साल बाद ही करोड़ों का हेरफेर करने लग जाते हैं। इनमें कुछ तो धर लिए जाते हैं, बाकी अपनी मौज उड़ा ही रहे हैं। लेकिन इन्हीं में से कुछ एक ऐसे भी हैं जो सच्चे दिल से अपनी ड्यूटी निभाते हैं और वही वो एक वजह है जिनकी वजह से अभी भी हम सरकारी सिस्टम पर भरोसा करते हैं। सच्चे दिल से ड्यूटी निभाने वाले जनता के इन सेवकों को दिल से सलाम। इस फिल्म के बारे में आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट करके हमें जरूर बताइए। वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।